Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एक ऐसी small league mistake की जो पिचानवे परसेंट लोग करते हैं, जिनकी वजह से उनका profit नहीं हो पाता है। या तो profit नहीं हो पा रहा है या फिर वो loss में कन्वर्ट होता चला जाता है। सो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप फैंटेसी खेलते हो और स्पेशली अगर आप small league में इन्वेस्ट करते हो। सो ये वीडियो बिल्कुल मिस मत करना, बहुत ही मजा आने वाला है और बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। और अगर ये चीजें आपने ढंग से अप्लाई करी सो आपका profit भी बढ़ने लग जाएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो जो लोग नए हैं वो हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा telegram channel है, fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसके थ्रू जुड़ जाइएगा। फेक चैनल्स बहुत सारे हैं हमारे नाम के, तो सर्च करके मत जुड़ना। आ, और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो ये जो लास्ट हमने पीएसएल का मैच खेला था उसका रिजल्ट है। सो इसमें मैंने कुछ छप्पन सौ रुपये इन्वेस्ट करे थे और बीस हजार रुपये मैंने विन करे थे। सो जब ऐसा हुआ कि यानी कि लगभग पंद्रह हजार का profit हुआ और ऑलमोस्ट पांच साढ़े पांच हजार की इन्वेस्टमेंट, सो यानी कि चार गुना हमने इस वाले मैच में मैंने रिजल्ट जो है वो profit जो है वो कमाया। तो काफी मैसेज आ रहे थे, पहले भी ऐसे हुआ है, काफी बार मैसेज आते हैं कि यार हम तो इतना profit नहीं कमा पाते हैं, सेम मैच में हमने भी सारे कॉन्टेस्ट विन करे लेकिन हमारा जो रिजल्ट है, हमारा जो profit है वो दो से तीन गुना ही हो रहा है, लेकिन आपका इतना ज्यादा कैसे हो जाता है। सो देखो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लोगों को यही समझ नहीं आता है कि profit कमाया कैसे जाता है। सो वही चीज अब हम बात करने वाले हैं। देखो फैंटेसी में आ, लोग जीतते भी हैं और हारते भी हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग हैं जो profit कमा पाते हैं। रीजन है क्योंकि अच्छे मैच में वो लोग ज्यादा विन नहीं कर पाते हैं, बुरे में तो सब हार ही जाते हैं और अच्छे मैच में भी वो ज्यादा profit कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। अब फैंटेसी में सबके साथ ऐसा होता है कि बहुत बुरे मैचेस भी आते हैं, ऐसे मैचेस भी आते हैं जो एवरेज मैच होते हैं, अच्छे मैच भी आते हैं और बहुत ज्यादा अच्छे जैकपॉट मैचेस भी आते हैं। अब जब होता क्या है कि बुरे मैच आए तो उसमें सारा का सारा loss हो गया। एवरेज मैच हुआ, एक ऐसा मैच एवरेज मैच जिसमें आपका ना profit हुआ ना loss हुआ, जो लगाया वो वापस आ गया। अच्छा मैच वो हुआ कि जिसमें आपने थोड़ा बहुत profit कमा लिया, वो एक अच्छा मैच है। और एक बहुत अच्छा मैच है जिसमें आपने सारे कॉन्टेस्ट विन कर लिए। अब बात है कि loss होता क्यों है। रीजन है क्योंकि बुरे मैच में तो लोग सब हार जाते हैं और अच्छे मैच में जो है अच्छा profit नहीं कमा पाते हैं। सो क्या mistake करते हैं लोग, वो mistake ये है कि लोग क्या कर रहे हैं, इन्वेस्ट जो है ना वो हेड टू हेड थ्री मेंबर या फोर मेंबर में ही खेलते रहते हैं। अब हो रहा क्या है कि जो लोग आ, काफी लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि यार हम दो लोगों में भी नहीं जीत पाते हैं, वो इतना ज्यादा डिप्रेस हो चुके हैं कि वो हेड टू हेड में ही विन करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि सिर्फ फोर मेंबर खेलना चाहिए, कि फोर मेंबर में profit ज्यादा हो जाता है, सो इसलिए वो फोर मेंबर खेलते रहते हैं, और कुछ लोग हैं जिन्हें सिर्फ थ्री मेंबर ही खेलते रहते हैं। अगर अब हम सिचुएशन देखते हैं, एनालाइज करते हैं, अगर आप हेड टू हेड खेल रहे हो, सो आ, कोई भी प्लेटफॉर्म पे आप खेल रहे हो, कोई सी भी ऐप पे आप खेल रहे हो, सो वहां पे दस परसेंट आप एक एवरेज जो है कमीशन मान के चलो। सो उस हिसाब से अगर आप हेड टू हेड में से दस में से छह मैच जीत रहे हो, मैं ये बात कर रहा हूं जैकपॉट मैचेस की, मतलब ऐसे मैचेस जिसमें कोई भी कॉन्टेस्ट नहीं हार रहे हो, मतलब अगर आपने दस कॉन्टेस्ट खेले हैं तो दस के दस आपने विन करे हैं। सो आपने दस में से अगर छह ऐसे मैच पकड़ लिए कि जिसमें आप सारे कॉन्टेस्ट जीत रहे हो, तो आप जो है छह मैच अगर जीतते हो तो भी आपका profit नहीं निकलता है, जितना आपने लगाया है उतना आपका वापस आ जाता है। अगर थ्री मेंबर में क्या होता है, दस में से अगर आपने चार मैच जीते हैं बिल्कुल वन साइडेड, तो आप जो है ब्रेक इवन पे आ जाते हो, ना profit होता है ना loss होता है। और फोर मेंबर में दस में से तीन मैच जीतने पर ऐसा होता है। सो अब इसी की वजह से जो है वो profit नहीं हो पाता, क्योंकि आपके अब दस में से ऐसे मैचेस तो है नहीं कि आप छह के छह अगर जीतोगे तो कोई ना कोई कॉन्टेस्ट शायद आप एक दो हार भी जाओगे। ऐसा भी होता है कि आपने आठ दस कॉन्टेस्ट खेले या पांच कॉन्टेस्ट खेले, उनमें से चार या तीन जीत गए, वो एक अच्छा रिजल्ट है, बट वो आप कंप्लीट क्लीन स्वीप नहीं कर पाए। सो जिसकी वजह से profit जो है ना वो उधर का उधर ही चलता चला जाता है। या तो जो लोग क्या हो रहा है कि या तो profit वहीं का वहीं, मतलब अगर आपने टोटल दस हजार रुपए इन्वेस्ट किया पिछले पांच दिनों में, तो आप दस दिन के बाद देखा कि आपके यार दस हजार के ग्यारह हजार बने, कभी नौ हजार बने, कभी आठ हजार, कभी बुरा टाइम चला तो छह हजार, तो इसी तरीके से उसी के आसपास चीजें घूमती चली जाती हैं और profit जो है वो नहीं बन पाता है। लेकिन यही profit अगर होने लगे सो उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। सपोज आपने जो है इन्वेस्ट किया पांच सौ रुपए और आपने जो अच्छा मैच आपका गया उसमें आपने दो हजार से ढाई हजार रुपए विन कर लिया, या फिर अगर आप एक मीडियम इन्वेस्टर हो और आपने पांच हजार रुपए इन्वेस्ट किए और आपने बीस हजार या पच्चीस हजार रुपए विन कर लिए उस मैच में, या फिर आप और बड़े इन्वेस्टर हो, आप हाई इन्वेस्टर हो, आपने पचास हजार रुपए इन्वेस्ट किए और आपने दो से ढाई लाख रुपए एक मैच में ही विन कर लिए कम इन्वेस्टमेंट करके, मतलब कि आपने चार से पांच गुना जो है अमाउंट विन कर लिया। सो अब यही होता है कि ना जो mistake हो रही है, अगर आप ऐसा कर पाते हो, एक तरफ है वो लोग कि जो लोग आ, इसी के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं कि दो गुना profit कमा लिया, ढाई गुना कमा लिया, एक वो है जो ज्यादा profit कमा रहे हैं। सो ज्यादा profit जब आपका होगा, सो अगर आप एक दो मैचेस हार भी जाते हो सो आपको फर्क नहीं पड़ता है। सो अब जो ऐसी mistake क्या है कि यार जो पिचानवे परसेंट लोग कर रहे हैं, सो वो ये mistake है कि लोग क्या करते हैं, लोग हेड टू हेड थ्री और फोर मेंबर ही खेल रहे हैं, ऐसे कॉन्टेस्ट वो ज्वाइन करते ही नहीं है जिसमें थोड़े मेंबर ज्यादा हो और जिसमें फर्स्ट प्राइज जो है वो काफी अच्छा हो। सो ऐसे कॉन्टेस्ट कौन से होते हैं?
तो ऐसे कॉन्टेस्ट 11 member, 14 member, 20 member, 25 member, 50 member, हर ऐप पे अलग अलग टाइप के कॉन्टेस्ट होते हैं। सो यानी कि 11 से जो 50 लोगों के बीच में जो कॉन्टेस्ट होते हैं, सो ये ऐसे कॉन्टेस्ट होते हैं। इसमें भी कई कॉन्टेस्ट ऐसे होते हैं जो हेड टू हेड वाले ही होते हैं कि 20 लोगों में 10 को डबल हो जाएगा, वो वाले कॉन्टेस्ट की बात नहीं कर रहा हूं जिसमें फर्स्ट प्राइज ज्यादा होता है, ठीक है। तो आपने इन कॉन्टेस्ट में ना एवरेज जो विनिंग होती है वो छह से दस गुना तक हो जाती है विनिंग, मतलब कि फर्स्ट प्राइज जो है अगर आपने सपोज पांच सौ रुपए का इन्वेस्ट कर रहे हो तो फर्स्ट प्राइज ढाई हजार है, कईयों में पांच हजार भी होता है। सो इस तरीके से कॉन्टेस्ट होते हैं। सो लोग ये कॉन्टेस्ट बिल्कुल ही इग्नोर करके चलते हैं। अब हम बात करते हैं होता क्या है इसकी वजह से जो लोग ये कॉन्टेस्ट नहीं खेलते और मेजोरिटी लोग जो है वो इन पर फोकस ही नहीं करते हैं। तो अगर अब होता क्या है कि दो, दो लोग हैं, पहला जो बंदा है वो क्या कर रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है हजार रुपए, लेकिन वो दो, तीन और चार मेंबर ही खेल रहा है, वो इन्हीं कॉन्टेस्ट पे ध्यान देता है। उसका एक ऐसा मैच आया कि जिसमें उसने सारे कॉन्टेस्ट विन कर लिए आसानी से। अब जब उसने आसानी से विन करे सो उसको लगभग ढाई गुना उसे रिटर्न मिल गया। सो उसने हजार रुपए इन्वेस्ट करे और सारे कॉन्टेस्ट विन किया, सो लगभग उसने ढाई हजार रुपए कमा लिए। एक ऐसा बंदा है जो दूसरा पर्सन है, उसने सेम हजार रुपए इन्वेस्ट किए, उसने जो है हेड टू हेड भी खेला, थ्री मेंबर भी खेला, फोर मेंबर भी खेला और उसने एक हाई मेंबर वाला कॉन्टेस्ट भी खेल लिया। सो जब उसने हाई मेंबर वाला कॉन्टेस्ट खेल लिया, क्योंकि अब ये जैकपॉट मैच बना है, सो जैकपॉट मैच बनने की वजह से रिजल्ट जो है आप उसमें भी फर्स्ट आ गए हैं। सो अब उसमें क्या हुआ कि उसने हजार रुपए से पांच हजार रुपए कमा लिए और ये छह से सात हजार तक भी चला जाता है, ठीक है। लेकिन हम एवरेज ले लेते हैं कि चार से पांच हजार रुपए उसने हजार रुपए इन्वेस्ट करके कमा लिए। अब अगर अगले मैच में लॉस हो भी गया, ठीक है, अगर अगले मैच में भी उसने सेम हजार रुपए लगाए लेकिन किसी कारण वो मैच बिल्कुल ही हार गए, ठीक है, क्योंकि चीजें आपके कंट्रोल में नहीं है, फैंटेसी है, यहां जीत और हार चलती रहती है, ठीक है। आ, आप अगला मैच जो है बिल्कुल हार गए, एक भी रुपया वापस नहीं आया। अब जो पहला बंदा था जिसने हजार रुपए लगा के ढाई हजार जीते थे, अब उसने यानी कि पंद्रह सौ रुपए का उसका प्रॉफिट था, लेकिन अब वो अगले मैच में सीधा सीधा हजार रुपए हार गया, तो अब उसके पास पांच सौ रुपए का ही प्रॉफिट बचा है, ठीक है। और जो दूसरा खिलाड़ी है उसने हजार रुपए हारा, लेकिन वो ऑलरेडी पहले मैच में जो है चार हजार के प्रॉफिट में था, सो अब उसका प्रॉफिट तीन हजार रुपए रह गया है। सो इसी वजह से जो है लोगों का प्रॉफिट ही नहीं निकल पाता है, क्योंकि वो इन्वेस्ट ढंग से नहीं करते हैं, वो सिर्फ head to head three member four member इन्हीं में ही खोते चले जाते हैं। क्योंकि ऐसा नहीं होता कि आपके सारे मैचेस ही जो हैं वो आ, बहुत सारे मैचेस ऐसे होते हैं कि जो आपको वन साइडेड विन करा देते हैं, लेकिन आप वो खेल ही नहीं रहे हो, आप उससे अपना जो मैक्सिमम जो पोटेंशियल है, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कमा ही नहीं पा रहे हो, जिसकी वजह से प्रॉफिट जो है अगला मैच अगर आप हार गए तो आपका बराबर चीजें हो जाती है।
अब ये होता है कि यार ये सबसे बड़ा एक्सक्यूज आ जाता है, यार हमारे पास तो इतने पैसे ही नहीं है, अब हम क्या करें। अब देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, फैंटेसी जो है ना ये गेम ऑफ स्किल कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे profit कमाना एक कला है। अब मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो हाई इन्वेस्टर थे, जो अपने टाइम पे बहुत इन्वेस्ट करते थे, ठीक है, लेकिन आज की डेट में उनके पास पैसे नहीं होते हैं, वो इतना हार चुके हैं। और मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिनके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं होते थे, लो इन्वेस्टर थे, और वो सीख सीख के अपनी स्ट्रेटेजी अप्लाई कर करके आज हजारों में इन्वेस्ट करते हैं। सो ऐसे लोगों को भी मैं जानता हूं। मैंने खुद जो है दस रुपए से ये चीज स्टार्ट करी थी, जो मैंने पहला कॉन्टेस्ट था जो मैंने खेला था फैंटेसी में, दस रुपए वाली grand league से मैंने स्टार्ट करा था। धीरे धीरे सीख सीख के ये चीजें जो है आगे बढ़ती हैं। सो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और अगर आप लो इन्वेस्टर्स हैं, अगर आपको आपके पास इतना बजट ही नहीं है, अगर आप आ, कुछ लोग हैं जो आ, बहुत कम इन्वेस्ट करते हैं, पचास रुपये साठ रुपये पर मैच, सो आपको small league पर ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, आपको मिनी ग्रैंड लीग्स पर ही फोकस करना चाहिए। क्योंकि अगर आप small league, अगर आप एक महीने में हज़ार रुपये आपने इन्वेस्ट करे या दो हज़ार भी इन्वेस्ट करे और आपका बहुत ही अच्छा महीना चला गया तो भी आपने हज़ार पंद्रह सौ रुपये कमाओगे, लेकिन पूरे महीने की आपने अपनी, क्योंकि मोस्टली लो जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो स्टूडेंट्स होते हैं, आपने पूरे एक महीने की पढ़ाई खराब करी अपनी, आपने इतनी टेंशन ली, आपने इतना स्ट्रेस लिया, और तब जाके अगर बहुत अच्छा महीना है तो आपको हज़ार रुपये मिल गए या पंद्रह सौ का profit हो गया, और अगर बेकार महीना चला गया तो आपको वो भी गए, अब आपको ये टेंशन कि इतना पैसा वापस कैसे आएगा। सो अगर आप लो इन्वेस्टर्स हैं तो आपको मिनी ग्रैंड लीग्स पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। फिफ्टी मेंबर हो गई, हंड्रेड के आसपास हो गई, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ लोगों तक, इन लीग्स पर आपको ज्यादा फोकस करना चाहिए। और लेकिन यहां पर क्या है, फैंटेसी में ना लोग चाहते हैं कि मेहनत जो है वो पांच सौ रुपए की अगर आप करते हो ना मेहनत किसी भी फील्ड में, अगर आप पांच सौ रुपए की अगर आप मेहनत करोगे तो आपको रिजल्ट जो है सौ रुपए का मिलता है। लेकिन अगर आप फैंटेसी में क्या है कि लोग मेहनत करना चाहते हैं पचास की और रिजल्ट चाहते हैं लाखों का, और इसी वजह से जो इनका loss है वो बढ़ता चला जाता है। सो ये बात सोचिएगा जरूर कि अगर आप जो है इन्वेस्ट कर रहे हो, मतलब अगर आप, काफी लोग कहते हैं कि यार हमारा एक लाख का loss हो गया, पचास हजार का loss हो गया, पांच लाख का loss हो गया है, लेकिन अब हम फैंटेसी तभी बंद करेंगे जब ये profit जो है वो कवर हो जाएगा। लेकिन अगर आप कल भी सेम mistake कर रहे थे, आज भी वही कर रहे हो और कल भी वही mistake करने वाले हो, सो आप profit कैसे कमाओगे, आपका loss बढ़ता चला जाएगा। इस चीज का ध्यान रखना है। और आने वाला टाइम, अब आप खुद देखिए इतने मैचेस होने लगे हैं, दिन में बीस बीस मैचेस होने लगे हैं, आने वाले टाइम में ये और बढ़ जाएंगे। एक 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 देश जो है वो आज इस इस देश में होता है, अगले दिन उनका मैच दूसरे देश में हो जाता है, इतना कंपटीशन होने लगा। और फैंटेसी ऐप्स भी डेली आती जा रही हैं, न्यू की न्यू ऐप्स, और ये चीजें हैं, आपको समझना होगा। और आप थोड़ी मेहनत करिए, थोड़ी चीजों पर ध्यान दीजिए, स्ट्रेटेजी बनाइए, आपके रिजल्ट जो है बहुत अच्छे आएंगे। अदरवाइज अगर आप मेहनत नहीं करोगे इस फील्ड में तो आपका loss बढ़ता चला जाएगा, ध्यान रखना है इस चीज को। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट करते हुए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इन कॉन्टेस्ट के लिए।
अब ऑलवेज ना हमेशा डिवाइड करके खेलो अपनी इन्वेस्टमेंट, सारा पैसा एक तरीके के कॉन्टेस्ट में ना लगाओ, क्योंकि काफी लोग जो है वो सिर्फ हेड टू हेड खेलना पसंद करते हैं, कुछ लोग जो है थ्री मेंबर ही खेलते हैं, कुछ लोग फोर मेंबर ही खेलते हैं, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो हाई रिस्क वाले मैचेस भी खेलते हैं, ठीक है। लेकिन आपने ऐसा नहीं करना है, सिर्फ एक तरीके के कॉन्टेस्ट ना खेलो। काफी लोग ऐसे होते हैं जो फोर मेंबर खेलते रहते हैं और वो रैंक सेकंड उनकी आती चली जाती है हर मैच में। सो यानी कि अगर वो थ्री मेंबर खेल रहे होते सो उनकी जो रैंक है वो फर्स्ट आनी चाहिए थी, लेकिन वो क्योंकि सिर्फ इन्वेस्ट ही फोर मेंबर में कर रहे हैं उसकी वजह से उनका लॉस हो जाता है। कुछ लोग हैं जो सिर्फ हेड टू हेड में ही लगे रहते हैं। हेड टू हेड में क्या होता है, देखो हेड टू हेड क्यों खेला जाता है, हेड टू हेड वो इसलिए खेला जाता है ताकि अगर आपने सपोज हजार रुपए आपने इन्वेस्ट किया और आपने उनमें से चार सौ रुपए जो है आपने हेड टू हेड में लगा लिया और चार सौ के आपको सात सौ रुपए मिल गए, सो अगर आप कुछ नहीं भी जीते ना हेड टू हेड के अलावा तो आपने हजार लगा के सात सौ रुपए वापस आ गए बुरे दिन में। सो हेड टू हेड एक बैकअप की तरह है, ये सारे कॉन्टेस्ट आपने एक ही तरह के कॉन्टेस्ट में नहीं खेलने हैं। सो आपने हमेशा डिवाइड करके खेलना है। आप किस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, सो आप क्या कर सकते हैं, अगर आप जो है जितना भी आपका बजट है, अगर आप हजार रुपए लगा रहे हैं, जितना भी आप लगा रहे हैं, ठीक है, सो आप जो है दस परसेंट हमेशा grand league के लिए रखो, क्योंकि grand league खेलना भी बहुत जरूरी होता है। तो दस परसेंट जो है अपना बजट grand league के लिए रखो। बीस से तीस परसेंट जो हाई मेंबर कॉन्टेस्ट मैंने बताए हैं, जैसे twenty member, twenty five member, fifty member, इन तरीके के कॉन्टेस्ट में इन्वेस्ट करो। और जो बाकी को जो साठ से सत्तर परसेंट आपका बजट बचता है उनमें head to head three member, four member और सेवन मेंबर के कॉन्टेस्ट खेलो। सो अगर आप इन तरीके से कॉन्टेस्ट डिवाइड करके खेलते हो सो आपके जब अच्छे मैचेस आते हैं, क्योंकि ऐसा कोई नहीं है फैंटेसी में जिन्होंने कभी मैचेस जीते नहीं है। आप हारते हैं तो लोग हारते हैं तो उनका लॉस हो जाता है, वो इस वजह से नहीं है कि आप लोग हार रहे हो, यहाँ पे हर कोई हारता है, ऐसा नहीं है कि हम कभी हारे ही नहीं है। मैं आपको ये कहूं कि मैंने लगातार सौ दो सौ मैच जीते हैं, ऐसा नहीं है, हम भी हारते हैं और हम भी जीतते हैं, और सिमिलरली आपके साथ भी ऐसा होता है। लेकिन होता क्या है कि लोगों को यही नहीं पता है कि profit कमाया कैसे जाए। बुरे मैच में सारे हार गए, अच्छे मैच में कम जीता, तो आपका इवेंचुअली अगर आप एक एवरेज भी निकालोगे तो वो लॉस में ही जाएगा। सो आपको अच्छे मैच में ज्यादा profit कमाना है और वो किस तरीके से होगा, वो इन कॉन्टेस्ट को खेलकर होगा। सो इन चीजों का आपने ध्यान रखना है। सो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसी लगी, और हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाइए। Fantasy fortune लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आया करेगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और अगर आप सीखना चाहते हो कि बेस्ट फैंटेसी में इन्वेस्टमेंट प्लान क्या है, सो जो वीडियो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो क्लिक करके देख लीजिए। Thank you guys.